तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 4th semester के political science यानी राजनीति शास्त्र के most important question and answer के बारे में। जिन भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट की परीक्षा आने वाले दिनों में लगी है उनको इस वीडियो को कंप्लीट देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये वीडियो उन सभी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के स्टूडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है जिनकी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में परीक्षाएँ लिखित बेस पे यानी कि रिटर्न होने वाली है। ठीक है, ठीक है, तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन ऐसे जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, इस बार भी आने की संभावना है। ठीक है, तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला और प्रथम प्रश्न है कि प्लेटो के साम्यवाद की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन पढ़ेंगे, आंसर जानेंगे, उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि सब्जेक्ट तो आपका political science यानी राजनीति शास्त्र है, BA 4th semester, लेकिन जो प्रश्न पत्र क्वेश्चन पेपर का नाम है वो है वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट। ठीक है, यानी कि जो हमारे विश्व के जो पश्चिमी देश हैं उनमें रहने वाले जो प्रमुख विद्वान थे, प्रमुख राजनीतिज्ञ थे, समाजशास्त्री थे, उनके क्या-क्या विचार थे समाज को लेकर, राजनीति को लेकर या फिर हमारे सिस्टम को लेकर, उनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। ठीक है, हमारे देश से जुड़े, हमारे देश के जो भी विद्वान हैं, समाजशास्त्री हैं, राजनीतिज्ञ हैं, उनसे जुड़े क्वेश्चन नहीं होंगे। क्वेश्चन होंगे उन सभी विद्वान व राजनीतिक से जुड़े जो हमारे देश के पश्चिम इलाके में जो देश आते हैं या फिर विश्व के पश्चिम क्षेत्र में जो भी देश आते हैं, जैसे कि यूरोप हो गया, उत्तर अमेरिका हो गया, तो वहाँ से संबंधित जो विद्वान हैं उनसे जुड़े क्वेश्चन होंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो प्लेटो जो प्रमुख विद्वान है ये हमारे देश के नहीं है, विदेशी हैं। ठीक है, लेकिन प्रश्न पत्र है, क्वेश्चन आएंगे तो उत्तर तो लिखना पड़ेगा ना। तो लिखना है कि प्लेटो अपने आदर्श राज्य की स्थापना में शासक और सैनिक वर्ग के लिए स्त्रियां या फिर स्त्रियों एवं संपत्ति के साम्यवाद का विचार दिया है। उनके अनुसार यानी कि प्लेटो के अनुसार शासक और सैनिक वर्ग के पास कोई परिवार नहीं होना चाहिए और उनके पास व्यक्तिगत संपत्ति भी नहीं होनी चाहिए। परिवार व या फिर परिवार और संपत्ति ही शासक को उनके पथ से विचलित कर सकता है, इससे भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलता है। शासक के पास उतनी ही संपत्ति होनी चाहिए जितना उनके न्यूनतम जीवन स्तर को बनाए रखने में आवश्यक है। संतान भी शासक वर्ग को भ्रष्टाचार की तरफ ले जाता है। परिवार के मोह में वह शासक सत्ता का दुरुपयोग कर सकता है। अतः प्लेटो का साम्यवाद आधुनिक समय में, ए, प्लेटो का साम्यवाद आधुनिक समय में भी प्रासंगिक है। तो इसका मतलब ये है, जो प्लेटो कहता ये है, प्लेटो विद्वान ये कहते हैं कि एक आदर्श यानी कि एक अच्छा राज्य जो है उसकी स्थापना में शासक और सैनिक वर्ग होते हैं, ठीक है। उसके लिए स्त्रियों एवं संपत्ति के साम्यवाद का विचार इन्होंने दिया है। इनका मानना ये है कि जो सैनिक हैं, जो काम करने वाले हैं किसी भी शासक के अंदर या फिर किसी भी ए, प्रजा जिसको बोलते हैं उसके, तो उसका ना कोई परिवार से लेन देना होना चाहिए। अगर है तो उस परिवार से किसी को किसी से मतलब नहीं होना चाहिए। पहली बात तो परिवार होना ही चाहिए नहीं चाहिए जो राजा के यहाँ प्रजा के रूप में कार्य कर रहा है या फिर सैनिक के रूप में कार्य कर रहा है, ठीक है, उसका कोई परिवार नहीं होना चाहिए। उसके पास कोई व्यक्तिगत संपत्ति नहीं होनी चाहिए कि हमारे पास इतना संपत्ति हो गया, ठीक है, ये सब नहीं होनी चाहिए। यानी कि कुल मिला के खाना मिल रहा है उसको खाओ, और राजा के जो कार्य हैं, जो शासक है, ठीक है, जो राजा है, उसके ही उसके ही अंडर में आप काम करते रहो, जहाँ जाए वहाँ जो बोले वो करते रहो, बस आपके पास ना कोई परिवार होना चाहिए, ना परिवार का कोई टेंशन हो, ना आपके पास संपत्ति होनी चाहिए उसके बारे में आपको कोई टेंशन हो। तो ये मामला आ, इस प्रश्न से निकलता है। तो प्लेटो के साम्यवाद का मतलब यही है, इस बात को ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि प्लेटो की प्रमुख रचनाएं बताइए। जो प्लेटो विद्वान हैं इनकी कुछ प्रमुख रचनाएं हैं, ध्यान रखेंगे। उत्तर लिखेंगे कि सुकरात के शिष्य प्लेटो के प्रमुख रचनाएं निम्न हैं। और एक बात और ध्यान रखेंगे, जैसे क्वेश्चन आ जाए कि भैया प्लेटो के गुरु का क्या नाम था, ठीक है, तो प्लेटो के गुरु का नाम था सुकरात। क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि सुकरात के शिष्य का क्या नाम है, तो वहाँ पर आपको लिखना है प्लेटो, ठीक है। तो सुकरात के शिष्य प्लेटो थे, इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। पहली है रिपब्लिक जो कि बहुत ही पॉपुलर हुई है, दूसरी है दी स्टेटमेंट और ये भी पॉपुलर हुई है, और चौथी मतलब कि तीसरी है लॉज। पहली रिपब्लिक, दूसरी दी स्टेटमेंट, तीसरी लॉज है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत के महत्व पर प्रकाश डालिए। यानी कि प्लेटो जो विद्वान है उन्होंने शिक्षा की जो सिद्धांत है, शिक्षा का कोई सिस्टम होता है, उसके लिए उन्होंने क्या महत्व बताया है, मतलब शिक्षा को किस प्रकार उन्होंने महत्व बताया है, शिक्षा के सिद्धांत, शिक्षा के जो तरीके हैं उनको किस प्रकार इन्होंने महत्व है कि ये ज़रूरी है भाई, ये आपको लेना चाहिए शिक्षा, ठीक है। तो इन्होंने कहा प्लेटो ने तत्कालीन यूनान में प्रचलित शिक्षा पद्धतियों का अध्ययन किया, यानी कि यूनान में जो शिक्षा पैटर्न चल रहा था, शिक्षा जो नियम कानून चल रहा था, उसका इन्होंने अध्ययन किया, जाना कि कैसे यूनान में जो शिक्षा है वो बच्चों को दी जा रही है, उसका पैटर्न क्या है, सिस्टम क्या है, उसका अध्ययन किया। उसके बाद उन्होंने शिक्षा पद्धति की योजना प्रस्तुत की, मतलब कि उन्होंने अध्ययन किया वहाँ की शिक्षा को, उसके बाद अपने अनुसार शिक्षा जो शिक्षा पद्धति होती है उसका योजना प्रस्तुत की, मतलब कि अपने अनुसार इन्होंने प्लान बनाया। प्लेटो ने शिक्षा के दो भागों में विभाजित किए हैं, पहला है प्रारंभिक शिक्षा, दूसरी है उच्च शिक्षा। तो प्रारंभिक शिक्षा में आप लोग अच्छे से जानते हैं और उच्च शिक्षा भी जानते हैं, उस शिक्षा में आप लोग पढ़ ही रहे हैं, हायर एजुकेशन में आप सभी हैं ही भी एक स्टूडेंट, ठीक है।
आगे समझते हैं, पॉइंट पे आते हैं। 20 वर्ष की आयु वर्ग वालों को प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत रखा गया है, यानी कि जो भी इंसान 20 वर्ष से कम का है उसको प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत रखा गया है और प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण होने पर उच्च शिक्षा में प्रवेश दिया जाना चाहिए। उच्च शिक्षा प्राप्त व्यक्ति ही राजा होने योग्य है। प्लेटो की जो शिक्षा के महत्व हैं वो निम्नवत हैं, जो कि हम आपको बताएंगे। तो पहला है दार्शनिक राजा की खोज में सहायक, दार्शनिक राजा की खोज में सहायक। दूसरा है शिक्षा का सामाजिक प्रक्रिया। तीसरा है शिक्षा न्याय का साधन है, सभी का सम्मान शिक्षा, शिक्षा का उद्देश्य उत्तम नागरिक बनाना और शिक्षा राज्य द्वारा दी जानी चाहिए। तो ये कुछ महत्व हैं, यानी कि प्लेटो जो प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने शिक्षा के क्या महत्व बताए हैं, जैसे कि आपके नज़रिए में शिक्षा का क्या महत्व है। तो आप ये सोचेंगे, अगर आप एक पढ़े लिखे इंसान रहेंगे, स्कूल जाएंगे तो आपको नॉलेज होगा, नॉलेज होगा तो आप कहीं पर अच्छे से बोल सकेंगे, कहीं पर आप अच्छे से जा सकेंगे, किसी से आपकी जो कम्युनिकेशन वो अच्छे से हो पाएगी, कोई आप नौकरी अच्छी कर पाएंगे, कोई बिजनेस आप लोग अच्छा कर पाएंगे, ठीक है, आप किसी को कोई चीज़ सिखा सकेंगे। तो ये सब शिक्षा के अंतर्गत आते हैं और शिक्षा का महत्व ही महत्व है, आप सभी अच्छे से जानते भी हैं। और प्लेटो के अनुसार शिक्षा के कुछ महत्व जो है यहाँ पर बताए गए हैं, जो कि आपको ध्यान दे लेना। एक बार पढ़ने से कोई भी चीज़ नहीं आएगी, ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ। कोई भी क्वेश्चन है उसका उत्तर कम से कम दो से तीन बार पढ़ें, चार बार पढ़ें, तभी वो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, ओके। अगला प्रश्न है कि प्लेटो के आदर्श राज्य का वर्णन कीजिए। यानी कि जो प्लेटो है प्रमुख विद्वान है, एक आदर्श मतलब कि एक अच्छा राज्य के बारे में इन्होंने क्या बताया है वो ही उत्तर आपको लिखना है। प्लेटो के अनुसार एक आदर्श राज्य कैसा होना चाहिए और उसके बारे में लिखना है। तो प्लेटो ने कहा कि राज्य का जन्म वृक्षों, चट्टानों एवं लताओं से नहीं, अपितु उनमें बसने वाले व्यक्तियों के चरित्र से होता है। तो एक अच्छे राज्य यानी कि परफेक्ट जो राज्य है वो वृक्ष, चट्टानों और लताओं से तो बनता नहीं। इन सभी में बसने वाले यानी कि इन सभी माहौल में रहने वाले जो व्यक्ति होते हैं, उनका जो करेक्टर होता है, उनका जो चरित्र होता है, उससे किसी आदर्श यानी कि एक अच्छे राज्य की निर्माण होता है। अगर किसी भी राज्य में, किसी भी शहर में, किसी गांव में अच्छे करेक्टर वाले अच्छे इंसान रहेंगे, परफेक्ट इंसान रहेंगे, ठीक है, रिस्पेक्ट करने वाले व्यक्ति रहेंगे, तो वो सिंपल सी बात है कि वो शहर हो चाहे राज्य हो, एक आदर्श राज्य या अच्छा राज्य बन जाएगा। राज्य का आधार दार्शनिक होना चाहिए। जब तक राजा दार्शनिक नहीं होंगे तब तक आदर्श राज्य की स्थापना नहीं हो सकेगी।
यहाँ पर दार्शनिक का मतलब ये है भैया कि जैसे दार्शनिक का मतलब कहा, वो दार्शनिक वो होता है जो जिसको फिलोसफर बोलते हैं इंग्लिश में, तो वो व्यक्ति होता है जिसको मतलब कि कई जगहों पर घूम चुका हो, घूम रहा हो और उसको हर वस्तु हर विषय के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक है, वही होता है दार्शनिक। और उसके बाद लिखना है कि दार्शनिक नहीं होंगे तब तक आदर्श राज्य की स्थापना नहीं हो सकती है। किसी भी राज्य के शासक का शिक्षित होना अनिवार्य है। किसी भी राज्य का जो राजा है या फिर किसी भी राज्य का मुख्यमंत्री है, किसी भी देश का प्रधानमंत्री है, अगर शिक्षित नहीं होगा तो वो देश या फिर वो भी प्रदेश बेकार है, ठीक है। तो किसी भी देश प्रदेश के लिए वहाँ का मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री देश का शिक्षित होना चाहिए। उसी तरह पहले तो राजा चलते थे, तो वही कह, कहा जा रहा है कि पहले के जो शासक थे, ठीक है, उनका शिक्षित होना यानी राजा का शिक्षित होना अनिवार्य था। आदर्श राज्य, आदर्श राज्य में राज्य को निस्वार्थी होना चाहिए, मतलब कि अपने स्वार्थ के लिए नहीं काम करना चाहिए, वो आम जनता के लिए काम करना चाहिए, किसी भी कार्य के पीछे, ठीक है, वो ऐसा कोई कदम ना उठाए जिससे किसी भी प्रजा का या फिर अपना भला हो, किसी भी प्रजा का हानि नहीं होनी चाहिए, ऐसा काम करना चाहिए। और ऐसा भी काम नहीं करना चाहिए जिससे अपना ही भला हो। तो कुल मिला के अपने आप को निस्वार्थ भाव से, ठीक है, ए, किसी भी चीज़ को खुद नहीं ले लेनी चाहिए, ठीक है, पूरी तरह निस्वार्थ होना चाहिए, ठीक है, और अपने स्वार्थ के लिए काम ना करता हो, ठीक है, आम जनता के स्वार्थ के लिए काम करता हो। वह विशेषज्ञों का राज्य होता है। प्रोफेसर स्वेन के अनुसार आदर्श राज्य वास्तव में आदर्श ही है। प्लेटो के अनुसार व्यक्ति और राज्य में वही संबंध है जो व्यक्ति का उसके अंगों के साथ है। इन्होंने बहुत बड़ी बात यहाँ पर कह दी। इन्होंने कहा कि जिस प्रकार व्यक्ति का संबंध उसके बॉडी से, उसके पार्ट से, उसके हाथ पैर फेस से होता है, सेम टू सेम उसी तरह किसी भी व्यक्ति का आ, किसी राज्य के साथ संबंध होना चाहिए, जैसे कि आपके बॉडी के साथ आपका संबंध होता है, उसी तरह राज्य के साथ आपका संबंध होना चाहिए। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण है, आएगा, उम्मीद पूरी है। अब अगला प्रश्न है अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचार। ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है। अरस्तु भी बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही प्रमुख विद्वान हैं और राजनीतिज्ञ हैं। इनके बारे में लिखना है कि अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचार क्या है। अगर कहीं का नागरिक होना है तो आपको तो लिखना है कि तत्कालीन मान्यताओं का खंडन करते हुए अरस्तु ने कहा है कि केवल किसी राज्य में मात्र निवास करने से हम किसी को नागरिक नहीं मान सकते। नागरिक वही है जो न्याय व्यवस्था एवं विधायिका के एक सदस्य के रूप में राज्य के कार्यों में भाग लेता है। तो इनका मतलब ये है कि अगर आप किसी राज्य में, मान लीजिए किसी दूसरे देश से आए हैं या किसी दूसरे राज्य से आए हैं और किसी दूसरे राज्य में रहने लगे हैं, तो वो आप नागरिक नहीं कहलाएंगे। उस तरह नागरिकता उसको नहीं बोलेंगे। नागरिक उसको बोलेंगे जो इंसान किसी भी प्रदेश का जो न्याय व्यवस्था है उसका सपोर्ट करता हो, उसका रिस्पेक्ट करता हो, ठीक है, और विधायिका के एक सदस्य के रूप में राज्य के कार्य में भाग लेता हो, वो होता है एक नागरिक, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने यही साफ साफ बताया है कि किसी भी देश में या फिर किसी भी प्रदेश में रहने मात्र से नागरिक नहीं मान सकते हैं। नागरिक वही है जो न्याय व्यवस्था विधायिका के एक सदस्य के रूप में राज्य के कार्य में भाग लेता है। और इन्होंने अरस्तु ने चार दशाओं का उल्लेख किया है, जिसमें से पहले पे है कि राज्य के किसी स्थान पर निवास करने से मात्र नागरिकता नहीं मिल मिल जाती है, क्योंकि राज्य में विदेशी और दास भी निवास करते हैं। किसी पर महाभियोग चलाने का अधिकार मिलने से उसे हम राज्य का नागरिक नहीं मान सकते। और तीसरा है, जिनके माता-पिता राज्य में नागरिक नहीं है, उसे कैसे राज्य का नागरिक माना जा सकता है। अगला है कि राज्य में निष्कासित और मताधिकार से वंचित व्यक्ति को हम राज्य का नागरिक नहीं मान सकते। इसका मतलब ये होगा, अगर आप लोग वोट नहीं डालते हैं, अगर आप लोग अपना मतदान नहीं करते तो आप किसी भी राज्य में रहने का आपका कोई हक नहीं है, ठीक है। तो इसी प्रकार आपको लिखना है अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचार, जो कि बहुत पॉपुलर क्वेश्चन कई बार आ भी चुका, तो ध्यान रखेंगे, तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अरस्तु ने, ठीक है, क्रांति के क्या अर्थ बताए हैं। तो इन्होंने कहा है कि अरस्तु के क्रांति संबंधी विचार वर्तमान क्रांति से काफ़ी भिन्न है, मतलब कि करंट की जो क्रांति है इससे और जो अरस्तु की क्रांति है उससे बहुत ही डिफरेंस है, बहुत ही अलग चीज़ें हैं। वह क्रांति को उस अर्थ में नहीं मानता जिस अर्थ में हम क्रांति का अर्थ लेते हैं। हम सत्रह सौ नवासी की फ्रेंच क्रांति, 1917 की, ठीक है, बोल्शेविक क्रांति 1688 और गौरवपूर्ण क्रांति से अर्थ लगाते हैं। अरस्तु के अनुसार क्रांति का अर्थ संविधान में हर छोटा बड़ा परिवर्तन। जैसे कि आप लोग क्रांति का मतलब आप लोग देखते नहीं कि बहुत बड़ी कहते नहीं क्रांति आ गई, बहुत बड़ा हानि हो गई, बहुत बड़ी बदलाव हो गया। तो इनका मतलब ये है कि संविधान में जो हर छोटा बड़ा परिवर्तन होता है उसको क्रांति बोलते हैं अरस्तु, ठीक है। अगर संविधान में कोई छोटा बड़ा परिवर्तन हो रहा है तो उस चीज़ को क्रांति बोलते हैं, ये कहा है अरस्तु जी ने, ठीक है। कभी आपने देखा कि बहुत बड़ी फ्रांस की क्रांति आ गई, ठीक है, तो फ्रांस की क्रांति के बारे में लिखिए, तो इन्होंने उस चीज़ को फ्रांस की क्रांति वाली बात नहीं कही है इन्होंने। इन्होंने कहा है कि जो संविधान कॉन्स्टिट्यूशन होता है किसी भी देश का, उसमें जो परिवर्तन होता है, चाहे छोटा हो बड़ा हो, उसको हम कहेंगे क्रांति। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर आपको ध्यान देना अगला प्रश्न है कि सिसरो के समानता संबंधी विचारों को लिखिए, ठीक है। तो सिसरो भी बहुत ही प्रमुख और बहुत ही पॉपुलर राजनीतिज्ञ हैं और सिसरो रोमन दार्शनिक था, यानी कि सिसरो रोमन दार्शनिक का मतलब ये हो गया कि ये काफ़ी जगहों पर घूमने वाला और प्लस काफ़ी वस्तुओं के बारे में, कभी काफ़ी चीज़ों के बारे में जानकारी रखने वाला, ठीक है, जिसको हम लोग दार्शनिक बोलते हैं, ठीक है। उसके समय में रोम में सरकार में निरंकुशता, ठीक है, निरंकुशता थी। यही कारण था कि रोम की राजनीति में काफ़ी उथल-पुथल थी। जूलियस सीजर के साथ मिलकर सिसरो ने भी सरकार की निर, ठीक है, निरंकुशता का विरोध किया। सिसरो का सिद्धांत समानता के साथ जुड़ा हुआ है। वह राज्य की उत्पत्ति का कारण मनुष्य की सामाजिक प्रवृत्ति को मानता है। राज्य की व्याख्या करते हुए सिसरो ने लिखा है कि राज्य उस जनसमूह की संपत्ति है जो बड़ी संख्या में पारस्परिक लाभ की इच्छा से कानून तथा अधिकारों के बारे में एक सामूहिक सहमति के द्वारा संगठित हो जाते हैं। मतलब कि उनको लाभ मिलना चाहिए बस, ठीक है। सिसरो का कहना है कि प्राकृ-, ठीक है, प्रकृति ने सभी मनुष्यों को समान बनाया, उनमें समान बुद्धि दी है, ठीक है, एवं विवेक समान होते हैं, मतलब कि उनमें बुद्धि एवं विवेक समान होते हैं। वे विद्वान भले नहीं हैं लेकिन वे विद्वान बनने की चेष्टा रखते हैं। मतलब कि सिसरो कहता है कि जो प्रकृति है यानी कि भगवान है वो सभी को समान बनाया है, इसलिए सभी में समानता रखनी चाहिए, ठीक है। वहीं पर यहाँ पर बताया जा रहा है कि उनमें बुद्धि एवं विवेक समान तो होते हैं लेकिन वे विद्वान भले ही नहीं बनते, लेकिन वो इच्छा जरूर करते हैं। हर इंसान, भाई हर इंसान नौकरी तो पा ही नहीं जाता गवर्नमेंटेड, या फिर हर इंसान कोई बिजनेस तो बड़ा खड़ा नहीं कर सकता, लेकिन उनके अंदर एक चाह तो रहती ना इंसान के अंदर कि हम भी नौकरी करें, हम भी सरकारी जॉब करें, हम भी, हमारे भी बड़े-बड़े बिजनेस हों, ठीक है, लाखों करोड़ों की इनकम हो पर मंथ, ठीक है, हर इंसान चाहता है। उसी तरह यहाँ पर वही चीज़ बताई जा रही है कि हर विद्वान बनने की चेष्टा एवं उम्मीद रखता है। सभी मानव जात एक ही ईश्वर की संतान है, इस बात को नोट कर लिए। जो जितने भी मानव हैं वो ही एक ही ईश्वर के संतान है, मतलब कि भगवान के ही आप सभी संतान हैं एक तरीके पे। जिस प्रकार रोम ने सभी नागरिक एक रोमन गणराज्य के अधीन रहते हैं, उसी प्रकार विश्व के सभी नागरिक के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय समूह होना चाहिए। विश्व के संपूर्ण देशों के नागरिक प्रकृति द्वारा समान रूप से इस धरती पर आए हुए हैं, अतः सभी को एक राज्य के नागरिक के रूप में मान्यता दी जानी चाहिए, यानी कि सभी को इक्वल मानना चाहिए, बराबर हक मिलना चाहिए, ठीक है। और सिसरो के अनुसार राज्य एक मानव साझेदारी का प्रतीक है, संपूर्ण जनता की सामूहिक संपत्ति है जिसकी सदस्यता प्रत्येक नागरिक को प्राप्त है। राज्य सत्ता का प्रयोग जनहित में किया जाना चाहिए, नागरिकों का हित सर्वोच्च है, मतलब कि नागरिक का जो कल्याण है वो सबसे पहला है, सबसे बड़ा है। पहले नागरिक आम जनता की कल्याण करे, उसका हित माने, ठीक है। सभी एक ही मानव जाति के संतान है, मानव मानव में कोई भेद नहीं होना चाहिए, ईश्वर ने सबको समान अधिकार दिए हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बात कही इन्होंने, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, फंसेगा पक्का, ध्यान रखेंगे। इसी तरह एक और क्वेश्चन है, प्रमुख विद्वान सिसरो से जुड़ा कि सिसरो ने कानून संबंधी विचारों को स्पष्ट कीजिए, यानी कि सिसरो के कानून संबंधी विचार क्या हैं, इसके बारे में पढ़ लेना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसी तरह इस वीडियो में और भी क्वेश्चन है, ज़्यादा हम वीडियो में लंबा ही नहीं करेंगे, यहीं पर हम एंड करना चाहेंगे, क्योंकि आप लोग वैसे भी पूरा वीडियो देखेंगे नहीं, बहुत कम ही स्टूडेंट हो जो, जो यहाँ तक देख रहे होंगे। बाकी ये पीडीएफ हम आपको टेली व्हाट्सएप पे डाल देंगे, तो वहाँ से तैयारी कर लीजिएगा, मैसेज कर दीजिएगा कि हमें इस सब्जेक्ट का पीडीएफ चाहिए, बाकी आपको मिल जाएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जय हिंद।